आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन अपनी आदतें बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आदतें आपका फ्यूचर बदल देंगी। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 12 सितंबर और देखेंगे आज के सारे current affairs, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। साथ ही इस वीडियो की Pdf फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ पे मैं बहुत सारी Pdf फाइल आपको एक साथ जो तो प्रोवाइड करता हूँ। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए current affairs की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, फॉलो कर लें। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली इसी तरह current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी का संचालन कहाँ शुरू किया गया है? दोस्तों हाल ही में भारत की पहली रेलवे विश्वविद्यालय का संचालन शुरू हुआ है गुजरात बड़ोदरा में। ठीक है, आपको बता दें परिवहन क्षेत्र में देश में अपने तरह के पहले यूनिवर्सिटी जो कि राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान ने परिचालन शुरू कर दिया है। और दोस्तों वर्तमान में national academy of Indian railway Vadodara से कार्यशील है। कहाँ से? National academy of Indian railway Vadodara से कार्यशील है। ठीक है, और रेलवे मंत्रालय द्वारा यह वित्त पोषित अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों के रूप में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय, बर्कले और कार्नेल यूनिवर्सिटी के साथ वाले इस यूनिवर्सिटी ने जो तो दो स्नातक पाठ्यक्रम यानी ग्रेजुएट पाठ्यक्रम बीएससी ट्रांसपोर्टेशन और टेक्नोलॉजी और बीबीए ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट, दो कोर्स कौन कौन से? BSc transportation technology and BBA transportation management, जो कि प्रत्येक में से 50 छात्रों के साथ प्रचालन शुरू किया है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी का संचालन कहाँ शुरू किया गया है? गुजरात बड़ोदरा में। देखिए अब यहाँ पे आपको कुछ और फैक्ट बता देता हूँ दोस्तों, एग्जाम में पूछा सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि भारत में प्रथम जो यूनिवर्सिटी है, भारत की पहली यूनिवर्सिटी थी वो थी नालंदा विश्वविद्यालय। ठीक है, भारत की पहली यूनिवर्सिटी नालंदा विश्वविद्यालय। और जो भारत का पहला खुला यानी मुफ्त विश्वविद्यालय था, ओपन यूनिवर्सिटी थी, वो थी आंध्र प्रदेश मुफ्त यूनिवर्सिटी। ठीक, आंध्र प्रदेश ओपन यूनिवर्सिटी जो थी वो थी भारत की पहली ओपन यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश यूनिवर्सिटी। ठीक है, जो भारत की पहली डिफेंस यूनिवर्सिटी थी यानी भारत की पहली रक्षा विश्वविद्यालय, पहली जो डिफेंस यूनिवर्सिटी थी दोस्तों वो थी बिनौला, जो कि गुड़गांव में खुली है 2013 में। ठीक है, तो भारत की प्रथम यूनिवर्सिटी नालंदा विश्वविद्यालय, पहला ओपन यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय और पहली डिफेंस यूनिवर्सिटी जो थी विश्वविद्यालय थी वो थी बिनौला गुड़गांव में। तो ये तीन फैक्ट आपको एक्स्ट्रा याद रखने जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी का संचालन कहाँ शुरू किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन है गुजरात बड़ोदरा में। दोस्तों यदि आप रेलवे Group D exam की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा इंपॉर्टेंट रिवीजन बुक तैयार की गई Online Pdf फाइल है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, टाइम कम है, रिवीजन के लिए बहुत अच्छा मटेरियल है उसमें।
इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास के पहले संस्करण को उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास के पहले संस्करण का उद्घाटन किया गया है पुणे में, ठीक है, यानी ऑप्शन सी राइट है। आपको बता दें बिम्स्टेक मिलिट्री अभ्यास यानी मिलेक्स 2018 ने Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technological and Economic Cooperation यानी बिम्स्टेक के लिए सैन्य क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास का पहला संस्करण पुणे के औंध में शुरू हुआ है। कहाँ पे? पुणे में औंध में। आपको बता दें कि ये जो सैन्य अभ्यास इसका उद्देश्य है बिम्स्टेक राष्ट्रों का काउंटर आतंकवादी परिचालन की योजना बनाने और संचालन में अभ्यास करना है। और भाग लेने वाले जो देश में भारत की सेनाएं इसमें है बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड, और क्षेत्रीय ब्लॉक का हिस्सा ना होने ना होने और नेपाल अपने पड़ोसियों से बराबर दूरी रखने की अपनी नीति के कारण मिलेक्स 2018 में भाग नहीं ले रहा है, ठीक है। तो नेपाल इसमें जो है तो हिस्सा नहीं, इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बिम्स्टेक के बारे में आपको बता दें, बिम्स्टेक का full form Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technological and Economic Cooperation. BIMSTEC का गठन हुआ था 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में, और यह बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड का एक साथ लाता है। इसमें इसमें कंट्री शामिल है और समूह जो होते हैं वैश्विक आबादी का 22% हिस्सा है, ठीक है। और इसके अलावा एक फैक्ट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि वर्तमान जो अध्यक्ष है बिम्स्टेक का वो है श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका वर्तमान में अध्यक्ष है, ठीक है। तो बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास के पहले संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ये किया गया पुणे के औंध में। इसका नाम क्या है? M I M I L E X, ठीक है, मिलेक्स। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, रेरा पर पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किसने किया है? तो रेरा पर पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किया है जो भारत के आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी जी, ठीक है। आपको बता दें कि जो भारत के आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं हरदीप सिंह पुरी जी ने पुणे में, कहाँ पे? पुणे में रेरा पर पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किया है। रेरा यानी रियल एस्टेट विनियमन और विकास अधिनियम। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों, रेरा के बारे में, रियल एस्टेट नियामक प्राधिकरण के बारे में। इसे 2016 में लॉन्च किया गया था, जिसका उद्देश्य क्या है? अचल संपत्ति क्षेत्र में सूचना साझा करने के लिए ऑनलाइन प्रणाली बनाकर उपभोक्ता के लिए संरक्षण करना है, ठीक है। और यह राज्यों को नियामक प्राधिकरण और अपीली स्थापित करने की अनुमति देता है। इसके अलावा महाराष्ट्र रेरा के प्रावधान को लागू करने वाला पहले राज्यों में से एक है। तो रेरा के प्रावधानों को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? वह है महाराष्ट्र। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसने महाराष्ट्र के रियल एस्टेट नियामक प्राधिकरण की स्थापना भी की, जिसे लोकप्रिय रूप से महारेरा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, यानी महाराष्ट्र रेरा के नाम से जाना जाता है। तो रेरा पर पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किसने किया है? हरदीप सिंह पुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त अभ्यास नोमेडिक एलिफेंट 2018 का कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, मंगोलिया में, ठीक है। आपको बता दें कि 12 दिन लंबा भारत मंगोलिया संयुक्त अभ्यास नोमाडिक एलिफेंट 2018 मंगोलियाई सशस्त्र बलों, जो कि five hills training area Ulaanbaatar Mongolia में एक संक्षिप्त उद्घाटन समारोह साथ शुरू हुआ है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि नोमाडिक एलिफेंट अभ्यास 2006 से आयोजित किया जा रहा है और एक वार्षिक द्विपक्षीय अभ्यास है, जिसे भारतीय सेना और मंगोलियाई सशस्त्र बलों के बीच साझेदारी को मजबूत करने के लिए शुरू किया गया है। और इस अभ्यास को संयुक्त राष्ट्र जनादेश के तहत ग्रामीण और शहरी प्रदेशों में संयुक्त काउंटर विद्रोह और आतंकवादी विरोधी अभियानों में उनके सामरिक और तकनीकी कौशल में सुधार करना होगा। मंगोलिया की बात करें तो राजधानी उलन बटोर, मुद्रा है मंगोलियाई टोगरोग, ठीक है। राजधानी क्या है? उलन बटोर मंगोलिया की, और करेंसी है मंगोलियाई टोगरोग। तो संयुक्त अभ्यास नोमेडिक एलिफेंट दो अठारह कहाँ शुरू हुआ है? मंगोलिया में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नेपाल के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों हाल ही में नेपाल के नए चीफ जस्टिस मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है ओम प्रकाश मिश्रा। देखिए आपको बता दें दोस्तों कि न्यायमूर्ति ओम प्रकाश मिश्रा ने नेपाल के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। और आपको बता दें कि राष्ट्रपति जो विद्यादेवी भंडारी ने काठमांडू में न्यायमूर्ति मिश्रा को कार्यालय और गोपनीयता की शपथ दिया दिलाई है, ठीक है। और इसके अलावा आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के लिए उनके नाम का समर्थन किया। न्यायमूर्ति मिश्रा को 2014 में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में भी नियुक्त किया गया था। दोस्तों यहाँ पे बात करें नेपाल की, तो नेपाल के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं खड़ग प्रसाद शर्मा ओली, और वर्तमान राष्ट्रपति हैं विद्यादेवी भंडारी। नेपाल की जो करेंसी है वह नेपाली रुपया और राजधानी है काठमांडू। यहाँ पे बात करें दीपक मिश्रा जी की, तो दीपक मिश्रा जी वर्तमान में भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। लेकिन नेक्स्ट जो अगले जो इसके अलावा दीपक मिश्रा के बाद जो अगले मुख्य न्यायाधीश होंगे वो होंगे न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, ठीक है। वर्तमान में दीपक मिश्रा, लेकिन ये रिटायरमेंट होने वाले हैं। तो अभी नेक्स्ट जो बनेंगे भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो बनेंगे रंजन गोगोई। तो ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश ने संयुक्त रूप से कितनी परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी तीन। देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी, उनके बांग्लादेशी समकक्ष शेख हसीना और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और त्रिपुरा के जो सीएम है बिप्लब कुमार देव ने संयुक्त रूप से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बांग्लादेश में तीन परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। कौन कौन सी परियोजनाएं हैं वो? भारत से बांग्लादेश को 500 मेगावाट अतिरिक्त बिजली आपूर्ति और अखौरा अगरतला रेल लिंक और बांग्लादेश रेलवे के कुलौरा शाह शाहबाजपुर खंड का पुनर्वास, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें अखौरा अगरतला रेल परियोजना लगभग 12 किलोमीटर लंबी है। इसने भारत में साढ़े पाँच किलोमीटर होगी और जबकि साढ़े छः किलोमीटर बांग्लादेश में होगी। परियोजना कुल लागत है लगभग 960 करोड़ रुपए होगी, ठीक है। बात करें हमें बांग्लादेश की, तो यहाँ के जो पीएम है शेख हसीना, राजधानी ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। तो भारत और बांग्लादेश ने संयुक्त रूप से कितनी परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? ये किया है तीन परियोजनाएं।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फोर्ब्स के लिए नामांकित लेखिका प्रीति शेनॉय ने कौन सी नई पुस्तक लिखी है? इसका राइट आंसर आएगा दोस्तों option C, the rule breakers. कौन सी? The rule breakers, ठीक है। आपको बता दें कि बेस्ट सेलिंग लेखिका जो प्रीति शेनॉय ने अपनी नई पुस्तक द रूल ब्रेकर्स लॉन्च करने की घोषणा की है और यह पुस्तक महिलाओं की समानता, लिंग और दूसरों के बीच शामिल करने के लिए जटिल विषयों पर पता लगाने का दावा करती है। इसके अलावा नब्बे के दशक में स्थापित उपन्यास वेद की कहानी जो बड़े सपनों को प्राप्त करना चाहता है, लेकिन एक अरेंज विवाह में फंस जाता है और महसूस करता है कि वास्तविक जीवन में उसकी राय से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो फोर्ब्स के लिए नामांकित लेखिका प्रीति सिन्हा ने कौन सी नई पुस्तक लिखी है? The rule breakers. यहाँ पे बात करें the ministry of utmost happiness की, तो ये जो लिखी है अरुंधति रॉय ने, ठीक है। और बात करें यहाँ पे अ सूटेबल बॉय की, तो ये पुस्तक है विक्रम सेठ की। विक्रम सेठ की एक और प्रसिद्ध पुस्तक है इन आ इक्वल म्यूजिक, ठीक है, एन आ इक्वल म्यूजिक, ठीक है, एन आ इक्वल म्यूजिक, ये है विक्रम सेठ की पुस्तक। और अ सूटेबल बॉय भी जो है तो विक्रम सेठ की है। और द रूल ब्रेकर्स किसकी है? प्रीति शेनॉय की, ठीक है। चलिए, तो ये असम का खेल राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो असम का खेल राजदूत नियुक्त किया गया है हिमा दास को। किसको? हिमा दास को। आपको बता दें कि भारत के प्रतिभाशाली धावक जो हैं हिमा दास को पूर्वोत्तर राज्य के उभरते खिलाड़ियों को प्रेरित करने के लिए असम का खेल राजदूत नियुक्त किया गया है, ताकि बड़े और युवा पीढ़ी खेल को गंभीरता से अपना लक्ष्य चुने। असम के जो सीएम है सर्बानंद सोनोवाल ने पहले पुष्टि की है कि भारतीय एथलीट हिमा दास को राज्य के पहले खेल राजदूत के रूप में नामित किया गया है। असम के सीएम सर्बानंद सोनोवाल और राज्यपाल है जगदीश मुखी। तो असम का नया स्पोर्ट्स एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? हिमा दास को। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों कल का उत्तर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था एक्सिस बैंक के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर था ऑप्शन ए अमिताभ चौधरी को। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है। यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता है? तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखना है, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे आएगी, अभी प्ले होगी एंड स्क्रीन में, तो आप देख सकते हैं।